नमस्कार दोस्तों, Hariyam Study में आपका स्वागत है। इस वीडियो में प्रश्न तीन का भाग सात और आठ का हल करेंगे। देखिए, भाग सात में देखिए यहाँ दिया हुआ है ए बराबर आठ, यानी प्रथम पद आठ दिया हुआ है, ठीक है, और ए एन एनवा पद दिया हुआ बासठ, और देखिए एस एन यानी प्रथम एन पदों का योग दो सौ दस दिया हुआ है, ठीक है, ये प्रश्न में दिया हुआ है। कहता है एन और डी ज्ञात कीजिए। तो देखिए देखिए एस एन इसका सूत्र क्या होता है, यानी प्रथम एन पदों का योग का सूत्र होता है एन बट्टा two into A plus A N, ठीक है, ये पहले वीडियो में बता चुके हैं। ए प्लस एल भी होता है, ठीक है, तो और ए एन भी होता है, तो एल या ए एन लिख सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ ए एन दिया तो ए एन लिख दिए, इसलिए देखिए एस एन कितना दिया हुआ है दो सौ दस, चूंकि इतना बराबर इतना, इसलिए हम लिख सकते हैं इतना बराबर इतना। तो देखिए एन हमें एन पता नहीं है, और देखिए ए आठ है, ठीक है, और ए एन देखिए एनवा पद बासठ है, ठीक है। अर्थात या अर्थात लिखें या इस प्रकार इम्प्लाइज का निशान लगा सकते हैं। अब देखिए दो सौ दस एन बट्टा दो, इसको जोड़ेंगे बासठ आठ सत्तर, ठीक है, इसको काटेंगे देखिए पैंतीस दूनी सत्तर कट जाएगा। तो देखिए ये हो गया पैंतीस एन, ठीक है। अब देखिए गुना में इसको इधर ले आते हैं, ये दो सौ दस बट्टा पैंतीस बराबर एन, इसको काटेंगे देखिए पैंतीस से कितना बार में कट जाएगा, पैंतीस पंचे एक सौ पचहत्तर, एक सौ पचहत्तर और पैंतीस छः बार में कट जाएगा, ठीक है। तो देखिए छः बराबर एन या एन बराबर छः लिख सकते हैं, ठीक है। तो देखिए एन का मान निकल गया। तो देखिए यहाँ क्या बोला प्रश्न में, एन और डी ज्ञात कीजिए, तो एन पता कर लिए, अब डी ज्ञात करना है, ठीक है। तो देखिए चूंकि ए एन एनवा पद दिया हो बासठ, इसलिए हम लिख सकते हैं देखिए A plus N minus one into D बराबर बासठ, इतना बड़ा इतना प्रश्न में दिया हुआ है, इसलिए हम देखिए इसके जगह ए एन के जगह इसको लिख सकते हैं, एनवा पद का सूत्र ये होता है, ठीक है।
अर्थात देखिए ए कितना दिया हुआ आठ और एन अभी ज्ञात किए छः, देखिए एन छः निकला। और देखिए डी ज्ञात करना है, इसको इधर ले आएंगे और देखिए ये कितना हो छः में गया पाँच डी बराबर बासठ, तो पाँच डी और इसको इधर लाएंगे ये माइनस हो जाएगा, तो पाँच डी बराबर कितना बासठ में आठ घटाएंगे चौवन, फिफ्टी फोर, ठीक है। तो डी बराबर कितना आ गया चौवन बट्टा पाँच, ठीक है, यानी सार्वंतर निकल गया चौवन बट्टा पाँच। और यहाँ देखिए एन निकल गया यानी पदों की संख्या छः, ठीक है। यानी देखिए एनवा पद बासठ है यानी कौन सा छवा पद बासठ होगा, ठीक है। और प्रथम छह पदों का योग कितना होगा दो सौ दस, ठीक है। यानी एन दिया तो एन का मान निकल गया छः और डी निकल गया देखिए इतना। अब देखिए अगला भाग, देखिए आठवां भाग, यहाँ ए एन दिया हुआ देखिए चार, डी दिया हुआ यानी सार्वंतर दो और एस एन यानी प्रथम एन पदों का योग दिया हुआ माइनस चौदह, ठीक है। कहता है एन और ए ज्ञात कीजिए। तो देखिए समय बचाने के लिए इसको पहले लिख लिए। देखिए एस एन का सूत्र क्या होता है, एस एन बराबर एन बटा two into A plus A N, ठीक है। तो देखिए एस एन कितना दिया हुआ है माइनस चौदह, एन बटा टू लिख दिए, एन हमें पता नहीं है। और ए देखिए ए भी पता नहीं है और यहाँ देखिए ए एन पता है, ए एन कितना दिया है चार, तो यहाँ लिख दिए चार, इसको बोल दिए समीकरण एक, ठीक है। अब देखिए चूंकि ए एन बराबर चार दिया है तो देखिए एनवा पद का सूत्र आगे बताएं, इसको लिख दिए इतना बराबर चार, तो देखिए इसको गुना किए तो ये दो एन हो गया और ये माइनस दो गुना एक दो हो गया। इसको अब देखिए इसको इधर ले आते हैं तो ये माइनस से दो इसको इधर लाए तो ये प्लस आ गया, ये देखिए चार प्लस दो हो गया। अब देखिए इसको इधर ले आते हैं, इसको इधर ले आए, ये चार दो कितना छः, और इसको इधर लाए ये माइनस, यानी ए का मान कितना आ गया छः माइनस दो एन, ठीक है। अब देखिए ए का मान इसको देखिए समीकरण एक में रख देंगे इस जगह, ठीक है। तो देखिए ए का मान समीकरण एक में रखने पर, तो देखिए ए के जगह इसके जगह रख दिए छः माइनस दो एन, ठीक है। अब देखिए इसको हल करेंगे, ये दो इसके साथ गुना कर दिए, चौदह दूनी अट्ठाईस, ठीक है। और देखिए ये एन हो गया, और देखिए छः चार कितना होगा, ये प्लस में ये भी प्लस में, छः चार दस हो गया और ये माइनस दो एन, ठीक है। अब देखिए इसको गुना करेंगे तो ये कितना होगा दस एन, और इसको गुना करेंगे तो यहाँ प्लस माइनस माइनस एन दो एन, तो दो एन स्क्वायर हो गया, ठीक है। अब देखिए इसको इधर ले आते हैं, इसको इधर लाते हैं, देखिए इसको इधर लाएंगे तो इस प्रकार होगा। देखिए दस एन माइनस माइनस है तो इधर ही देखिए माइनस ये हो जाएगा और ये हो जाएगा प्लस दो एन स्क्वायर, और इसको जियो का त्यों रहने देंगे माइनस अट्ठाईस बराबर शून्य इस प्रकार लिख सकते हैं। इसको इधर ले आए और ये अट्ठाईस को यहीं रहने दें, बराबर के इस पार ही रहने दिए, इधर ये पूरे को इधर ले आए, शून्य बचा। अब इसको ऐसे लिख सकते हैं दो एन स्क्वायर, इसको इधर रख दिए माइनस दस एन माइनस अट्ठाईस बराबर शून्य, ठीक है। तो इस प्रकार इसको हल किए, तो इसको इधर ले आए और इसको यहाँ रहने दिए। अब देखिए इसमें कॉमन क्या है, दो आ रहा है, यानी इसको गुना करेंगे तो इतना होगा, और इसको गुना करेंगे दो पंचे दस इतना हो जाएगा, सात चौदह दूनी अट्ठाईस, यानी इसको हम इस रूप में लिख सकते हैं। अब ये दो कॉमन आए, इसको इधर ले आते हैं, ये गुना में इधर बट्टे में आके दो को शून्य से भाग देंगे तो क्या होगा, शून्य होगा, ठीक है। यहाँ तक पता लग, यहाँ तक प्राप्त हो गया। अब देखिए एन ज्ञात करने के लिए इसका क्या करेंगे, गुणन खंडन ज्ञात करेंगे। अब देखिए इसको थोड़ा समझ लेते हैं अच्छा से। देखिए इसका गुणांक क्या है, इसका गुणांक कुछ नहीं, इसका मतलब एक है, ठीक है, इसका एक है, इसको और इसको गुना करेंगे, एक गुना चौदह। अभी इस चिन्ह को ध्यान नहीं देना है, ठीक है। तो एक गुना चौदह करेंगे कितना होगा, चौदह। अब चौदह के ऐसे गुणनखंडों के युग्म ढूंढना है, यानी गुना करने पर चौदह होना चाहिए, जैसे एक और चौदह। देखिए इसको गुना करेंगे एक और चौदह कितना होगा, चौदह होगा। एक क्या है, एक चौदह गुणनखंड है, चौदह का एक गुणनखंड एक है, और चौदह भी चौदह गुणनखंड है। उसी प्रकार देखिए दो सात, दो क्या है, चौदह का एक गुणनखंड है दो, और सात भी चौदह का एक गुणनखंड है। तो इस प्रकार देखिए दो युग्म प्राप्त हो गया। अब यहाँ देखिए यहाँ क्या है, पाँच है, बोले अब इस चिन्ह को ध्यान नहीं देना, यहाँ पाँच है, पाँच है। अब इस चिन्ह को देखिए यहाँ कौन सा चिन्ह है, यहाँ माइनस है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत महत्वपूर्ण है, इसको याद रखना है। देखिए अगर यहाँ माइनस चिन्ह है तो ऐसे युग्म ढूंढना है, यानी माइनस करने पर पाँच होना चाहिए। तो देखिए इसमें चौदह में घटाएंगे तो पाँच नहीं प्राप्त होगा, लेकिन सात में अगर दो घटाते हैं तो पाँच आ जाएगा, ठीक है। तो इस चीज़ को ध्यान रखना, यहाँ माइनस चिन्ह है तो ऐसे युग्म ढूंढना, माइनस करने पर पाँच होना चाहिए। तो देखिए सात में अगर दो माइनस कर देते हैं, यहाँ लिख देंगे एन, देखिए सात में दो घटाएं तो कितना होगा, पाँच होगा, ठीक है। और ये माइनस चिन्ह है तो यहाँ माइनस चिन्ह दे दिए, यानी इसको हम इस रूप में लिख सकते हैं, ठीक है, माइनस चौदह बराबर शून्य। देखिए चाहे तो आप इसको ऐसे भी लिख सकते हैं, जैसे देखिए माइनस सात माइनस दो, एन को इधर ना लिख के आप इधर भी लिख सकते हैं। अब देखिए गुना करेंगे माइनस प्लस माइनस सात एन, और ये माइनस माइनस क्या होगा, प्लस दो एन, ठीक है। तो यहाँ लिख दिए इस प्रकार, उससे कोई दिक्कत नहीं है। तो देखिए एन स्क्वायर प्लस देखिए माइनस प्लस माइनस सात एन, और ये माइनस माइनस प्लस दो एन। चाहे आप एन को इधर लिखें या इधर लिखें, उससे कोई दिक्कत, इतने प्राप्त होगा, ठीक है।
तो यहाँ से इतना प्राप्त हो गया। यहाँ तक समझना आपको कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए, ठीक है। अब देखिए, अब इस चीज़ को समझिए, अगर यहाँ देखिए एक को चौदह से गुना करते माइनस चौदह से तो क्या प्राप्त होता, एक गुना माइनस चौदह, तो क्या माइनस चौदह प्राप्त होगा, ठीक है। अब देखिए इसको, अब देखिए माइनस सात में अगर दो जोड़ेंगे, अगर इस स्टेप को आप ना भी लिखो, आप चाहे तो एक अलग पेज में इसको कर लें, डायरेक्ट आप इस इस स्टेप को लिख सकते हैं, इसको ना लिखें इसको डायरेक्ट लिख दें तो भी चलेगा, आ, इसको भी लिख देंगे तो कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो यहाँ से देखिए अगर माइनस सात में दो जोड़ देंगे तो क्या हो जाएगा, माइनस पाँच प्राप्त हो जाएगा, ठीक है। और इसको गुना करेंगे सात दूनी कितना होगा, चौदह होगा, और ये माइनस ये प्लस, तो प्लस माइनस माइनस होगा, और यहाँ भी देखिए एक गुना माइनस चौदह कितना होगा, यहाँ भी माइनस चौदह हो रहा, तो यहाँ से सही हो रहा, ठीक है। तो इस प्रकार हम लिख सकते हैं। अब देखिए दोनों में यहाँ कॉमन क्या आएगा, देखिए देखिए यहाँ एन कॉमन आ जाएगा, एन यानी एन गुना एन, एन स्क्वायर, और यहाँ लिख देंगे सात, सात गुना एन इतना प्राप्त हो जाएगा, प्लस माइनस माइनस। अब इसी को सेम टू सेम यहाँ कॉपी कर लीजिए, एन माइनस सात, और देखिए एन को यहाँ क्या लिखेंगे, यानी एन को किससे गुना करेंगे, दो एन होगा, तो यहाँ दो से, तो देखिए दो गुना एन इतना हो गया, प्लस चिन्ह यहाँ देंगे क्योंकि देखिए प्लस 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 यहाँ, और देखिए प्लस माइनस माइनस, तो ये दो सत्ते चौदह, ठीक है। अब ये दोनों में देखिए कॉमन क्या है, दोनों में क्या कॉमन है, देखिए एन माइनस सात, यानी एन माइनस सात इसको बाहर निकालें तो क्या बचा, एन बचा, तो यहाँ लिख देंगे एन, ठीक है। और देखिए इसमें ये बाहर आ गया सात माइनस एन, तो यहाँ क्या बचा, प्लस दो, ठीक है, तो यहाँ लिख देंगे प्लस दो। तो देखिए इसका देखिए इसका क्या प्राप्त हो गया, इसका देखिए यहाँ से देखिए इसका प्राप्त हो गया गुणनखंडन ये, ठीक है, यानी दो गुणनखंड प्राप्त हो गया। गुणनखंडन क्या होता है, यानी गुणनखंड को गुणनफल के रूप में लिखना होता है, तो ये गुणनखंड, तो ये गुणनफल के रूप में बराबर शून्य। अब देखिए दोनों को बराबर शून्य रख देंगे, एन माइनस सात बराबर शून्य या एन प्लस दो बराबर शून्य, ठीक है। तो यहाँ से देखिए एन बराबर सात आ गया या एन बराबर यहाँ आ गया माइनस दो, ठीक है, यानी एन बराबर कितना आ रहा सात और एन बराबर माइनस दो, एन बराबर सात या एन बराबर माइनस दो, तो माइनस दो नहीं होगा क्योंकि पदों की संख्या कभी ऋणात्मक में नहीं होगा, ये संभव नहीं है, ठीक है, ये संभव नहीं है, इसलिए एन क्या होगा, एन सात होगा, ठीक है। जब एन निकल गया, अब देखिए एन का मान समीकरण दो में रख देंगे, ठीक है, यहाँ बताएं, देखिए एन का मान, इसको बोल देते हैं समीकरण दो, एन का मान समीकरण दो में रख देंगे, तो यहाँ से देखिए ए का मान निकल जाएगा, एन के जगह सात रख दिए, तो सात दूनी चौदह, इस प्रकार ए का मान कितना प्राप्त हो गया, माइनस आठ। इस प्रकार आप ज्ञात कर सकते हैं। अगर वीडियो आपको अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दें, और अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें।